बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि सपना इतनी स्ट्रॉन्ग कैसे हो? आइए आज आपको उसका जवाब देती हूँ। जब मैं ग्रेड इलेवेंथ में थी तो मेरे दादाजी हमें छोड़ के चले गए। मैंने पापा को देखा that he was very calm, composed and strong. जब मैं कॉलेज में आई कुछ साल बाद तो मेरी दादी माँ कार्डियक अरेस्ट से चले गए। मैंने पापा को रोते हुए देखा पहली बार पब्लिकली, लेकिन फिर भी वो बहुत स्ट्रॉन्ग बने रहे और हम सबको संभाला। कुछ साल बाद कोविड में मेरे पापा के भाई, मेरे बड़े चाचा हमें छोड़ के चले गए। पापा ने हमें अपना पेन कभी फील नहीं होने दिया। वो हमेशा ही स्ट्रांग बने रहे और हमें हमेशा पॉजिटिवली मोटिवेट करते रहे टू स्टे स्ट्रांग। जब मेरा भाई बीमार था, कैंसर से जूझ रहा था, तब एक दिन मेरे पापा ने मेरे भाई से बोला कि प्रीत, तेरे चाचा का लॉस आज तक एक्सेप्ट नहीं कर पाया, लेकिन तुझे कुछ नहीं होने दूंगा, देख लेना तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अनफॉर्चुनेटली लास्ट ईयर 30 अप्रैल 2023 को पापा का बेटा, मेरा भाई, हमारा प्रीत हमें छोड़ के चला गया। जो मेरे पापा ने देखा है, जो लॉस उन्होंने बेयर किए हैं, अपने बेटे के last rites as a father उन्होंने किए हैं, बावजूद इसके मेरे पापा हमेशा बहुत स्ट्रांग बने रहे और आज भी वो हमें स्ट्रेंथ देते हैं। वो हमें बोलते हैं कि बेटा स्ट्रांग बनो, this is a part of life, we have to move on. Like a hero मेरे पापा ने वो हर कोशिश की, हर एफर्ट किया, हर भागदौड़ की भाई को बचाने के लिए। पर जितने लॉसेस मेरे पापा ने बियर किए हैं और बावजूद उसके वो इतने स्ट्रांग हैं और पॉजिटिव हैं, यहाँ से ड्रॉ करती हूँ मैं अपनी strength and I am very proud of being my father's daughter. We are very proud of you papa. A very happy birthday papa, we love you. Sapna and Preet.